बाई सब को नमस्कार राम राम कैसे हैं आप सभी चली करते हैं एक और क्लास स्टेटिक्स की हमने एक क्लास कर लिए जिसके नदरने बेसिक बेसिक बाते प्रदी स्टेटिक्स की और कुछ कोशन भी करें थे उसके बेस पर आज हम स्टेटिक्स की एक और क्लास करेंगे और इस स्ट्रेटेशन के बारे में सबसे पहला कंटेप्त रोमाजी किने उउइ मीन डेविएशन डेविएशन मुआ है वीचलन अव सारे बत्चे देखो विचलन का मतलब प्य है देखो वीचलन का मतलब कोई चीज अपने केंदर बिंदू से कितनी हट रही है संद नाय मेरी बाद को कोई बीचीज संख्या है वो अपने केंदर से कितना हट रही है जैसे की वोगोज मोण अपनी तीन ऑप्जरवशन है तीन ऑप्जरवेशन है मान लो एक मैं लिखता हूँ दस एक लिखता हूँ 12 वो यह तो ठीक है अब आप से पुंचों की बताओ थो इनका मात अब क्या होगा रही हैं क्या होगा रहा अवय संज माध है स्चलिन המס़ अब विच्नन का जिए हुआ से खने कि तो सब stressing अब पर देखें वारा से यह दो सब्सक्राइब रहा है तो whack वारा से एकुतना हरा है आप यह सिर्फ विचलन आया है यह सिर्फ विचलन चान विचलन आया है तो मत विचलन मैं इनकालन थेसं क्या एक दो तीन जिस्ते है कर देंगे निकाला है उन संक्यां से देखो कि कितनी संक्या हाट रही है força यह तो जोडगा है और pf3 number of ten से डिवाइड कर दिया कि आगे अपना मध्या विचल लिए इतने सिंपल सा concept है अब इसका जो फोर्मूला है वो फोर्म्ला देख लो क्या क्रें ग react flavor फॉर्मला देखू क्या है इसका फॉर्मला इसका कुछ इस परकार होता है मालो पने पास ट्रम है एक्स वन एक्स टू एक्स वन एक्स टू एक्स टू एक्स ट्री एक्स फॉर एक्स फॉर एक्स फाइफ इस परकार पने पास ट्रम है ठीक है इस परकार पने पास ट्रम है ठीक कि आ बिष्रम में अब और कि आंपने आपने और आपने अपने चेक करना है आपने अपने रघर advances लगा दिया कि आपको plus है, आए, तो भी plus रहे, minus है, कि God is एक तूज में आपको एक्जाइक जांपल रहे था, आप वा जिक महाईँ था होग अन्तर देखेंगे, minus, plus नहीं देखना अपने, इबसे हमने आपर क्या लगा दिए, देखना है इनके माद देखा और इनका अपस में इनके माद देखा और इनका अपस में आपर क्या लिखेंगे और माइनेस प्लस आमने माइनस को इगनोर करा ना प्लस में चीजिए रखनी है निचे क्या जाएगा नमर ओफ टंस यह जाता है अपना मीन डिवेशन क्या जाता है मीन डिवेशन एक चोटा सा एक्जामपल लेते हैं लिख रहा है लिख पर 5,7,9,11,13 जानों जिए मैंने सिं थेक बीच में होगा वही होता है तो क्या कह Negan Diable अयों सब्सक्ता बीच मैं जो पीच में 59 शाया और उसके साथ उसके माधू देक है तो तो चोसे कोई एकार पांच के सास्ट तो देखो 38 कॉछा हरह ओर ऐसके साथ मेंख और तो चुछा फोर्पांचr áp टो घूर ढूर्वल्र टूम जो टूर साथ कर दो हूं रेधेट किया चार लास्न था उकन्स पैंच्रतेयांग Bay som झाल को गणाउस एक्टवोट पर डिंच कामें को टैवार को सब्सक्क्राइब अरह प्रीड गुंट और यहां तो यह संघ है है इसे ज़्यादा फोकुश करने किसमें जोड़ नहीं है ये कोशन देखो जरा ये कोशन देखो ये कोशन को जरा इस कोशन को करने का प्रत्न करो देखो देमीन डेविशन ओफ द ढटा तीन पाथ आट इन है साथ आठ तो x i-x को पर बार divide by number of terms अब sigma x i तो यह है आपको x बार और निकालना पड़ेगा x बार की value आपको निकालने पड़ेगी इसके निचे निकालने ते ही आप x बार की value आपको और निकालने पड़ेगी तो कैसे निकालोगे देखो सारे बचे इनको सम करना पड़ेगा सम करते हैं चलो इनका देखो करते हैं 8 और 8 16 16 यह हो गया 6 और 7 13 यह हो गया ठीक हो गया, यह कितना हो गया यह हो गया आपका 21 और 14 जोड़ो इनको 10 और 4 14 और 4 का इसल बचाए डिवाइड भाई, नमर उटम्स, 1,2,3,4,5,6,7,8 8 अठो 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 चोशट तो आपका दो मीन आया, वो क्या आया? 8 आया जो मीन आया, वो क्या आया सावे? 8 आया आपको इसके मीन और इसके हर ट्रम का अंतर देखना है उसका विचलन देखना है तो 3 और 8 के विच में तर कितना है 5 का? 5 और 8 के विच में 3 का 6 और 8 के विच में 2 का 7 और 8 के विच में 1 का 8 और 8 के विच में 0 का तो 0 लिखनी जूरत नहीं 10 और 8 के विच में 2 का 11 और 8 के विच में 3 का 14 और 8 के विच में 6 का डिवाइड भाई तीन और तीन 6, 16 और 6, 16 और 6 कितना हो जाएगा, 22, 22 बटे 8, देखो, 8 दूनी 16, 8 दूनी 16 बच गया 6, पॉइंट, जिर लोगी देगी, 7, 8, 6, 7, 8, 7, 2.7, 2.7 के आज पास अपना आ रहा है, तो आपको 2.7 सिर्पेक अप्शन दिखता है, देखो सारे बच्चे, 2.7 आपको ए पांच भी आ जाएगा, कोई दिकत नहीं है, तो 2.75 ऑप्शन नमबर C, आपका करेक्ट अंसर होगा, ऐसे निकलता है, मीन डेविएशन, ठीक हो गया, तो ये कोशन था जो मैंने आपको करके दिखाया, ज्यादा कुछ आपको इसमें सोचने की जोड़ते हैं नहीं, आप अ अगर आपके पास आजबा है, गुरूप्ड डेटा, और आपसे पुछ लेए, गुरूप्ड डेटा आपके पास आगया, और उसके अंदर आपसे पूछ लेए, मीन डेविएशन, तो आपको क्या करना है, सीगमा एफ जो भी फ्रेक्वेंसी देर की होगी, क्योंकि इसको नोट कर लेना, अगला कंसेप्ट क्या है, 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 अगल इखना किया मीन डेविशन तरह इखमा एक्स आई माइनस एक्स के उपर बार्द और आपको यहाहँ पर मेंश्री निखल लै वोल दे कि बताओ वेरियांस क्या है बताओ बार्द तो आपको सिर्फ यहां पर इसके उपर स्क्वेर कर देना है और आपका अंसर आ जाएगा कोई भी दिक्कत इसमें नहीं है देख लो सारे बच्छी क्लियर है यह फॉर्मला एक अलगतरी कैसे भी लिखा जा सकता है याद रखना वैसे तो इस दिक्कत नहीं है लेकिन अगर आ जाना हो और तो आप सब्सक्राइब कशो लेखे Εिसको फॉर्म महीं टोमें डिखना पर बने पर ल 후 अंदर देखने को इस लिखने मैशे तो ऊसक्ता इस बात को जाना नवा एदराखना यहाद यहां पर इस प्र दोन्स इंवन स्राइगा यह मैंने क्यों लिखवाया है वैसे तुम्हें भी को सिगता था यह क्यों लिखवाया शुकि आपको उसकता है एक्जाम में डिर्क ली फॉर्मुला पुछ लेगा अच्छा इसके अंदर अगर इसके इंदर फॉर्मुला कि लेगा अगर आ पूली डाता है अगर आपको न रहीं तो अन्वूब्र टर्टा ही आएगा वेलां से आप से कुछ ले तो विज़ा सब्सें आप से फर्ला पुछ आज़ा सकता है तो फर्मुला क्या दाइसका सिगमा एफ इन्टू एकस आई माइनस एकस बार का वॉल स्पेर डिवायड़ सिगमा एफ सिगमा एफ और फि यह बनता है दोन पाते द्यान द्यान नहीं यह जो चीज है इसको यह एक्षिन लोगा है यह वेरियांस है और इस वेरियांस को इस पर कर्म दिखा जा सकता है इसका सइन होता है विए डिखाने का ठीक है तो यह जाद रखना अगर आपको कहीं पर यह चीज़ आदिके यह जाए तो यह भी क्या देविशन को ही दिखाता है ठीक है आगे देखे क्या है अगला फर्मुला स्टेंडर्ड डेविशन क्या गोलते हैं उसको स्टेंडर्ड डेविशन देखो विटे दूशने उधार लिए सारे बचे यह फर्याद रगना स्टेटिस्टिक्स का चप्टर आप जब तक नहीं पढ़ते हैं चब तक आपको मुश्किल लगता है जब आ तक में आपको याद रहें देखो डेविशन का अब मैंने आपको मीन डेविशन के फ़र्मुले से में डेविशिन के फर्मुले प्राद बिल्टू सिंपल है यह तो हमें पता है सिगमा एक्स आई- माइनश सिगमा एक्स बार का स्वेर डिवाइड भाई एन यह उता है सब याद रखना अगर यहां से बैरियांस अटागे मैं स्टेंडर्ड इविशन लिख दूं इसको ऐसे देनोट करते हैं बढ़ापर है इस परकार से लिखा था सकता है यह वेरियांस और स्टेंडर्ड डेवेशन का एक रिजल्ट है जो आपको याद रखना है अदर आएग रिखना है यह क्या होता है है फोर्मला स्टेंडर्ड डा-टा-ग गरेटां अंदर आएगा variance अब variance का formula क्या है? variance का formula है sigma f into x i minus x bar का whole square divided by sigma f minus sigma f into x i minus x bar divided by sigma f का whole square. खत्म. ठीक है ना? यह formula है किसका group data का? ठीक है? अगर आपको standard deviation निकालना है तो और यह है किसका ungroup data का standard deviation तो formula ठीक है? अब बात करतें coefficient of variance. याद रखना standard deviation के उपर, standard deviation के उपर आपके exam में person बनाता. देखलो बिल्कुल end में जो informal सीख रहे हैं, वहाँ से person बनाता आपके exam के अंदर. इसके बाद एक concept ओर आता है, वहाँ से भी आपके exam में question बनाता. क्या concept है? वो है वह भई आपका coefficient of variation. क्या है? coefficient of variation. नोट के लिए ना सारे बच्चे, यहाँ से person बनाता भई हरियाना, पुलिस, सव इंस्पेक्टर के टेपर में, coefficient of variation. यह आपको एक question में दिया था, coefficient of variation और आप सा एक कुछ रिज़ा कुछ लिगी थी. coefficient of variation क्या होता है? देखलो सारे बच्चे, most important concept है, यह coefficient of variation क्या होता है? द्यान से देखो इसको, यह होता है. coefficient of variation is equals to standard deviation. क्या होता है? coefficient of variation is equals to standard deviation divided by mean. divided by mean, into 100. इंटू में 100, इसलियर है बात, standard deviation divided by mean इंटू में 100, यह फर्मुला होता है कोफिशेंट ओफ वेरीएशन का, मैंने याद करो, एक आपको एक बर फर्मुला कहला था, कोफिशेंट के नाम से, क्या था वो, कोफिशेंट of range, आपको मैंने कोफिशेंट of range बताया था, आप तक एकजाम में यहाँ से परसन बढ़ा हमें कोफिशेंट of range से, अगर कोफिशेंट of range से बढ़ना है तो कोफिशेंट of range से भी फर्मुला बन सकता है, क्या था इसके निदर maximum value minus, least value minus, least value,ность value divided by maximum value plus विख वई सब्सक्राइब यह वर्हां गांट न लिए अगर यहां से पिर प्रिवेश्य को आपने आपने अगा खिका न अब करते हैं कुछ कों सब्सक्राइब देखो सारे बच्चे कुछ कोशन करते हैं इनी फर्मॉला प्रवेज्ट मैं कोशन लगाता हूं सारे फर्मॉले आपने लिए मेरे साथ से तो पहले यह कुछ और रिजल्ट आपको दिखाऊंगा अभी वीडियो इंपोर्टेंट है आगे मैं आपको कुछ और मेहतपुन ग्यारा पंतरा साथ नुग ग्यारा थेरा रा स्टंडर्ड आविशन लिए अग वर्ग्मूल ओफ वेडियांस ले एंस बताओ अग्यान्स क्या होता है विर्यांस होता है सिग्मा एक्स आयोवाइनस एक्सट्पार का ओल स्प्रियर डिवाइड वाइज न बताओ इस तरीक आप आपको एक साइक साइक्स बाल शуется लिकालेशं Stacy हम इंक एक्स बार चंद सुनाकर पी अगर मैं पुछूं, xi-x bar क्या है, तो 7-11 मतलब के 2, मतलब के 2, और 9-11 मतलब के 2, ने, sorry, 7-11 मतलब के 4, अंतर निका 4 होगा, सिर्फ अंतर देखना हमने, और 9-11 मतलब के 2, 11-11, 0, फिर 2, और फिर 4, यह आएगा ना, यह आएगा ना, बताओ मेरे को, और आपको इनका square, पहल इनके अंतर का square करना और फिर उनका योग करना है, तो इनका square करोगे तो 6, 4, 4 और 6, 20 और 20, कितने आएगे, 40, सम कर दिया, ओपर क्या आएगा है, यहापर, वरगमूल, यहापर, हमने उनका अंतर किया, अंतर किया, फिर उनका square किया, square किया, फिर उनका sigma कर दिया, सम कर दिय कितना चारी साया डिवाट वाइन कितना है एक दो तीन चार पाँच है और पांच आठे चाली समें वरगमूल 8 कितना आए वरगमूल आठ तो आपको इस रहा होता है और वरगमूल दो का मतलब क्या होता है वरगमुल 2 का मतलब होता है 1.41 क्या होता है 1.41 होता है और अगा मैं दो से इसकी गुना करतूं वरगमुल 2 की मतलब के 2 into 1.41 तो क्या हैगा 2 एकम 2, 248, 2 एकम 2, 2.82 क्या हैगा 2.82 option number D, 2.82 option number D, याद रखना वरगमुल 2, वरगमुल 2 की ये value आपके paper में आ सकती है, आपके paper मे value आ सकते हैं इस बात को विशेश ध्याने रखना है आप चीक है, क्योंकि HSSC ने पहले भी एक बार एक वेक्ट्रेल जवरा नाम का चप्टर था उसके अंदर उसके अंदर एक value पूछ लिथी आप से किसकी वरगमुल 2 की ही पूछी थी शायद, वरगमुल 2 की वेलू की ये अंदर कुछ बुना करना था तो बच्चे वावर कंफ्यूज हो गए थे तो ये बाता फिशे से ध्यान लखना, अगला परसन देखो, परसन नमबर 23, हर्मोनिक मीन निकालना है इसका, हर्मोनिक मीन का फर्मूला तो आपको पता ही है, या नहीं पता, लिखवाए था मैंने देखो सारे बच्चे हर्मोनिक मीन, हर्मोनिक मीन कैसे निकलता है, उपर आता है, नमबर उफ टॉमस डिवाएड भाई, वी, one upon x1, one upon x2, one upon x2, one upon xn तक आता है, ये फर्मूला होता है, हर्मोनिक मीन का, व नमबर उफ टॉमस कितने है, इसके अंदर, चार, आठ, नुर न, जहीं तो है चार है आठ है तो अउपर एक तीन है तो इन तो इनकी तुझ देए सब्सक्राइब एक बाट चार वह नुग है नुग है न रहेग तो समय को चार और आठ डेको लेखो चार आठ लाथी है आठ नोगा, आठ निम में बहतर हो जाएगा, ठीक है ना, बहतर हो जाएगा, देखो सरे बचे चार से काट विसको, चार एकम चार, चार एकम चार, और तीम, चार ठेम, अठारा, पलस, आठ निम बहतर तो पर आजाएगा, नो, नोटी बहतर तो पर आजाएगा, ठीक हो गया है धुच्क भी यह पाइटर एं स्वार्था ओर यह था इत्सी से घ्ट रहे है है थी गुंदा में इस देख़ो हो सकता है वेंे आई देखते हैं देखते हैं कितना आएगा एक अप्शान देखता है तो 6 दोने भरवर 6, 8, 11, 25 देखो, 25 चीखे देखो, पहले होता है, कितना होता है, 25 चीखे 210, तो 6 बचे लेगा 210 को कितने बचें, 6 बचें, 6 बचें एखो, फिर लगा दिया point और लगा दिजीरो, लगा दिया point लगा दिजीरो, तो दो पर तो जाएगा नहीं कोई कि दो पर तो सतर हो जाएगा फिर जाएगा एक पर तो 6.1 तो हमारा ही गया, तो 6.1 हमारा आ गया, 6.1 ए 7 हमारा को उप्शन दिखता है, तो आप बड़े प्यार से कर लोगे, simple question है इनको देखो देखो the variance of 6, 8, 10, 12, 18 6, 8, 10, 12 अर 14 6, 8, 10, 12 और ओर और चुदा आपको इसका variation निकाला है variation sorry variance निकाला है variance का फर्मलाप को पता है क्या होता है सिगमा x i minus x k per bar divide by x i minus x k per bar वो फिर इसका वर्ग इस परके Divided by यह क्या? यह क्या होता है? यह क्या होता है? अगर यहापर square नहीं होता तो यह क tarafर माथ outta तो फिर यह明ंग ट्र millise सिक Too अज को सारे बच्चे 6 8 10 12 वहता है तो मिन होगा यह डिंड सिस billion rebirth पहले तो हम क्या देखते हैं ? X I ौR X बार का अंतर देखते हैं X I ौR X बार का अंतर देखे लेते हैं लग से देखो 6 और 10 8 और 10 पिर 0 फिर 2 फिर 4 चुनिता वर्ग वर्ग मांगा है तो वर्ग कितना हो जाएगा ? 16, 4, 0, 4, 16 और फिस स्रीगुमा मतलें का सम्भी करना है तो कितना जाएगा 20 और 20 चारीस हो जाएगा तो 40 वटे में कितने संखें पांच निकें तो पांच अठें चारीस आठ आठ आपका करेक्टर अंसार आजएगा ओप्शन नूमबर भी ठीक है तो मेरे साब से आप वेरियांस और इस प्रिंटर आपको क्या है यह जो आपको शर Asspiel वेस्टी थानट फॉर्च अखांड़ को नियू कड़ा в फॉर्च नो फोबचा उन बताओ बताओ standard deviation का formula क्या है आपको इसरो option number c यह जे correct option number c बिल्कुल correct है मतलब कि जो standard deviation है वो बराबर है किसके sigma f divided by x minus x bar kass whole square divided by sigma f क्योंकि यह किसका होता है यह group data अगर हम root को ना देखें देखो यहाँ पर variation जो option है a b c d वहाँ पर जो standard deviation जो sign है उसके बाद में बराबर आएगा बीच में बराबर के बाद जो आपका में फर्मला होएगा वहाँ पर डिरेक्टर लिखा हुआ है देख लेना मैं सही करवा दूँआ इसको और option number c यह पर ही बैठता standard deviation का रूट तो आएगा आएगा हमें पता है option number a तो पहले गल्ट हो गया वी सीडी में से वह ठीक हो सकता है तो देखो सारे बच्चे कौन सा option ठीक लगता है आपको अब देखो option number d में भी जो रूट है वो अच्छी त्रीक्रिशन लगाया हुआ तो हम क्या कहेंगे सर option number c is correct ठीक न option number c is correct option number c में क्या है x minus x bar का whole square divided by sigma f clear होगी बात आगे देखे अगला पर्सन क्या है पर्सन नमबर 26 पर्सन नमबर 26 यह इंपोर्ट पर्सन अभाई करो इसको देखो मैं आपको पड़ी कि सुनता हूं कि हिंद्य वाले बच्चे के अब राइना बिल्गुल सीमपल लैंगुज है था स्वेगलं के प्रमें लें आथ ने सोडा है इक न है दिए पासल में है यह एक ने आजम विसी आट दिस। रह आठ से इन दर फ लिए आप से पूछ रहा है आफ्टर काल्कुलोटिंग दमीन उनने मीन कल्कुलेट किया मीडियन कल्कुलेट किया और मोड तीनोचीज गल्कुलेट की एन एरन इस फाउंड और गलती पाई गई गलती क्या पाई गई मतलब के इन में से कोई एक संख्या ऐसी है जो अठारा लिखनी थी लेकिन गलती से क्या लिख दी सोडा लिख दी रिटन एज सोडा इन में से कौन सी मेजर ऑफ सेंट्रल टेंटनसी चेंज होगी कि मीन और मेड़ और मोड देंगे ओनली मोड देंगे ओनली म होगा आपको सारे बच्छे पहले इसको सैट कर लेते है 40 वही करम में ascending order में शो सेट कर लेके सबसे चोटी ही, क्या सिंग क्या, देखो ऐखो सारी बिंटे मेरे को आठ तिकता है, पांच भी दिकता है, पांच से चोटा कुछ है, सबसे पहले आएगा पांच, फिर आएगा आठ, हमारे पास आठ है, ये खोर है, और नहीं,हाँ लिए पर वाद 10 है क्या यह दे सल rozp खना ऑफ और धार एक कारण दस गारा है और हमारी पास्धों 24 नहीं है 24 घूला है थे नहीं है दिए हम आपके लगार ये हो गया, 14, और 15, 15, 16, 16, एक, दो, दो इस वोड़ा है अपने पास, त्रीम पोर है, तुले आपने देता हूं, 16, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 20 अपने पास अठारा है, तुले पराएगा, 18 और और 18, दो पर अठारा नहीं तो बाएगा, सबसे पहले बात तो यह आपको अठारा लिखना था कहीं पर और आपने उसके जो लिख दिया समझे इस बात को अठारा लिखना था आपने गलती से कहां अठारा लिख दिया सबस्केब्स बात को आप कर लिख दिक कर रहे हो और यह तो यह तो अवेरस गल्थ होगा वैसे गलत हो गया क्या है जब आप किसी कोई आपने कोई वैलुई चेंज कर दी आठारक देना सोल लिख दिया तो उसका जो एक्षुल मीन होगा वो कम हो जाएगा तो मीन पर तो फरक पड़े गई पड़ेगा तो अप्शन नमबर B और C को मैं पहले गलत गया देता हूं कि म उसक्ति हो और मोड नहीं इसमें मेन भी चेंज होगा और और ओनली मोड यह दो वैसे गलत है बाता है अब बात करते हैं ओप्सिन नमबर A और देक हो क्या है मिका जखाओ पॉल्कुल ऑपनिद है क्लो और अगर क्या हैो आग्र से करना तो करना ना हूं और कि सोड़ा बटे भड़ जोड़ा बटे दो मतलब के आथ में टर्म मतलब के आठ मीडियन एक दो, तीन, चार, पांच, छे शाथ, आठ मतलब के यह क्या आपका, यह आपका मीडियन है, यह क्या है यह आपका मीडियन है, आप सुन्थे इस बात को, यहाँ पर शोला के जिनगा, अठारा लिखो, 18 जिन लिखो एक स्थिती दरसाती है कोई संख्या कोई संख्यात्मा कमान ने दरसाती है कि जो बिल्कुल बीच में संख्या हो क्या है चोड़ा है जहाँ पर 18-16 करते हैं कोई पर नहीं पड़ता मीडियन पर कोई परभाव नहीं पड़ता तो option number A गलत हो गया option number A क्या क्या रहा है कि mean और median पर परभाव पड़ेगा लेकिन median पर कोई परभाव नहीं पड़ता mean पर पड़ता है तो option number D is correct mean and mode पर परभाव पड़ेगा अब देख लेते हैं mode पर कैसे परभाव पड़ेगा देखो mode का मतलब क्या होता है जो जाज़ादा बर repeat होती है वही mode होती है जैसे कि देखो 8 दो बार है 10 दो बार है 12 एक बार है 14 दो बार है 16 यहाँ पर 3 बार है और 18 यहाँ पर 2 बार है तो mode 18 हो जाएगा हमारा तो जाद रखना mode पर बार हो पड़ रहा है इस परकार हम चेक कर सकते थे तो option नमबर जो डी है वो बिलकुल हो जाएग ठीक है अगला परसन देखो परसन नमबर 27 यह परसन तो देखते ही करता दो यह जहां पर भी ओग्यू करते हैं आप पर क्या आता है अगला परसन देखो फिर स्ट क्लास वह फिर सटेंट है वह फर्स्ट क्लास लेते हैं यहां से लेके यह तक एंगल कितना है तो यहाद रखना जब आपको πाइचार्ट के अंदर कोजीज दिखाई जाती ना तो पाइचार्ट के अंदर वो आपको डिगरी में दिखाई जाती कैसे डिगरी में अब यह कह रहा है कि 20% student ने math में 20% student ने math में पहली class first class परप्त की तो बताओ what is the central angle of corresponding to the first class अगर first class को देखो, जो first class है वो 20% बच्चे जो इने first class लिए है अब देखो सारे बच्चे अगर आपको यह इस पाई-4 तक इंदर दिखाना है तो बताओ, मानलो यह है वो angle तो आपसे पुझा कि वो angle क्या होगा है यह बताओ तो समझा इस बात को, आपको पता है percentage में total कितने होते हैं, 100% percentage में total कितने होते हैं बताओ मेरेको, 100% होते है 100% होते हैं, कोई दिकत इसमें, कोई दिकत नहीं और मेरेको बताओ degree में, degree में total कितने होंगे 360 degree, कितने होंगे 360 degree, तो मेरेको बताओ भई पर्सेंट की वेली तिन सट गिरी है, तो एक पर्सेंट की वेली तिन सट रघ सू, अपको किसी वेली निकलनीघ, 20 पर्सेंट की वेली क्या वी, 3070 बठी में, सो गुदा में 20 20 से काटो गें 5 5 5 5 5 5 5 25 क्या कह गोगेreichen कितना डिकर् si.... के क्तना डिकरी सुपन बैटना है कि थाले क his laptop is akba no c प्रक्र कि यह तरीका है आग टेजिद को द्यान रकना ठीक है। से अगला परसें देखू । यह भी सिंपल है एफ टन को data the graphs for less than ogyu and more than ogyu दो ogyu बताई थे मैंने एक less than more than r drone if the point at which the two curves intersect is p के रहा है less than on ogyu or more than on ogyu p point पर intersect करते हैं then of sis का of point p gives the value of which one of the following measure of central tendency के रहा है जिस point पर p touch करते हैं वो point क्या कहलाएगा वो point क्या value देता है तो मेरेको बताओ median मैंने क्या कहा था आपको मैंने कहा था ogyu वड दिखते ही किस पर click कर देना median पर click कर देना option number a अगला परसंद देखो in an examination 40% of the candidate got second class when the data are represented by a pie chart what is the angle corresponding to second class बताओ मेरेको इसमें क्या पुच्छा आपसे आपना इसमें एक बात यासी द्यान रखो इसमें पाई चार्ट के इंदर दिखाना कि इतने डिगरी होगा और चालिस प्रसेंट है आप ऐसे याद रखा अगरो बात हो कि भाई 100% की जो वैल्यू है वह 360 डिगरी के बराबर है तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी है 360 बटे एक परसेंट बराबर है 3.6 डिगरी लिगरी तो अब ऐसे यादर रखो कि 1 पैट परसेंट बराबर है 3.6 डिगरी गैँक यूद रखेंप Над्र बात घर स्च आपने आपको मैंने कंसेप्ट बता है था कि जो मीन होता है जो मीन होता है उसके अंदर आप गोभी एड करते हो जो भी संख्याओ के अंदर एड करोगे sah भी मीन के अंदर हो ज dependency जाएगा जो गटा करोगे मीन में सी गटा जाएगा जो the new variance of the resulting observation तो जो नुए variance होगा वो क्या होगा आप से पूछ रहा है मेरे को बता वही इस question को करने से पहले देखो मैं आपको कोई चीज रटा होँगा नहीं समझो आप इस चीज को हो सकता है आप इसको देखते ही कहा दो कि variance पर कोई परभाव नहीं पड़ेगा या फिर आप मीन वाली बात याद रख सकते हो कि मीन में परभाव पड़ता था तो यहां पर भी परभाव पड़ेगा आप कहा दोगे कि पहले इन का अंदर कितना है ? जी रूँ इन का अंदर कितना है ? ढो इनका अंदर कितना है ? दो इन का अवर करो अगाओ चे और आट तो का रफोर देखते हैं 2-2 जोड़ने के बाद अब eruड़ा सब आप Halo दीडिशनित पिर गया पर चे आएगा इनकर देखो शेणर दीए खो दो दो और चार दिखरें आप आपको दो का बर चार जीर expired हुआ इनका भी कितना आया, आठ वटे तीन आया, तो आप यहां से एक बात सीख पर रहे हैं, कि याद रखना, संख्याओं में, संख्याओं में कोई चीज जोडने पर, कोई चीज जोडने पर, कोई चीज जोडने पर, कोई चीज जोडने पर, उसके मेन पर तो प्रभाव पढ़ नहीं पड़ा पड़ने पर फिर भी स्वाराये तो जोडने या गटाने पर कोई परभाव नहीं पड़ता तो उसके स्टैंडर्ड डैवीशन नहीं पड़ता को अगर उसके variance पर कोई परवाव नहीं पड़ता जोड़ने और गटाने पर जैसे कि mean में तो पड़ता था जोड़ो गटाओ गुणा करो भागरो लेकर variance पर जोड़ने और गटाने पर या देखना सिर्फ जोड़ने और गटाने पर कोई परवाव नहीं पड़ता अभी गुण करेगा चार ही रहने वाड़ा है option number B is correct अगला परसन देखो परसन number 32 यह करो जरा इसी कोशन के अंदर देख लेते हैं इसी इसी एग्जम्पल के अंदर सीख लेते हैं इस चीज़ को भी देखो the variance of 20 observation is 5 पांच है if each observation is multiplied by 3 कर आगर हर एक observation को तीन से गुना किया जाए ठीक है then what is the new variance of the resulting observation देखो करा गुना किया है multiplied by 3 multiplied by 3 अगर देखो इनका तो आपको पता है इनका जो variance आया था वो आठ वटे तीन आया था आपको पता है आपको पता है लेकिन अगर अब जाए हरेक संथा में आपको इस चीज़ की गुना करनी पड़े जैसे इसमें 3 की गुना तो 3 की गुना करे देते हैं तो 3 तो तो ने 6 तीन चौके बारा और 3 चीक 18 पटीड तीन चीक 18 ठीक है ना आप देखो इनका जो मध्या होगा वह यहीं होगा वीन क्या होगा चैन बाराअ अठारा मतलब की बारा चैन से गया पर इच्छाख अंतर कितना रहसा जिल्स भाराव जिन जीरो फरक्त तो पड़ा सकते हो, तो या दखना, इस बात को विशेश ध्यान रखना, कि वर्यांस, मैं आपर लिए देखता हूं, वर्यांस, वर्यांस और स्टेंडर् डैमिशिंड दोनों पर सिम चीज़ होगी, वर्यांस और स्टेंडर् डैमिशिंड पलस या मैंश करने पर, और नोट करना है प्लस में करने पर कोई प्रभाव प्रभाव प्णवा इस बात को कीतमा पढता है हम यहां पर आपर है करें प्रभाव कर नहीं कि जाती है यह लगर लग है सिरक प्रभाव पड़ते हैं तब अगला पर संदे को परसें नाँबर 33 से परसन नमर 23 इसी का जो अवो 12.5 ऑश्यठीश है वो 11.5 पांच है आपको पैंट नहीं है आपको प्लेस्कों मैंने पहले प्क्ताद्य जी और ऑप्चिन लुटा है 12.5 नहीं है इच अब्दरवेशन हर एक अब्दरवेशन में इसे 5 गटाया गया and then is divided by 4 और उसके बाद 4 से भाग किया गया तो बताओ what will be the new mean and new standard derivation respectively यहलो बताया है और फिर गुना किया इस सोरी भाग किया कि के इसे चार से देख से किसी एपाग किया परत आइंतर कर पें तार्यास मतलब मतलब के 45 hingए 5 कि उकसे 5 गटाई न घ्राव कहिंए। मतलब को सब पीडिने सोरी मैं निकलते से ज़्य दिया था उप्शिन निम्ड दी नहीं है आपको जो mean change हुआ है वो 11.25 हुआ है जो mean change हो कर आया है वो आया है देखो पहले 5 गटाने के बाद की हमने mean में से 5 गटा दया 45 बचाई फिर 4 से भाग करने के बाद की हमने भाग कर दिया 11.25 बचा option number B.O.C. में से कोई भी वह सकता है अब यहां पर check करते है यहां देखने में C. Option number C is C. Correct. Clear होगी बाद अगला परसन देखो. Simple था ना? अगला परसन. यह करो जा रहा है. The mean and standard deviation of a set of values 5 and 2. उसी पर करका कोशन लग रहा है. mean and standard deviation दे रखा है आपको 5 और 2. mean दे रखा है आपको 5. standard deviation दे रखा है आपको 2. मतलब के standard deviation दे रखा है आपको 2. यह दिख जते ह है. ठीक है? If 5 is added to each value, 5 दोनों में add किया गया. क्यारा 5 is added to each value, हरे value में 5 और पाच एड किया गया. What is the coefficient of variance for the new set of values? अब सम्झो इस बात को. coefficient of variance पुच्छा आप से. coefficient यह परसन आपके paper महा सकता हुए. coefficient of variation, important person. coefficient of variation क्या होता है? standard deviation divided by mean into 100. क्या होता है? standard deviation divided by mean into 100. बताओ कोई दिखकत इसमें? इतनी बात clear है. अब यह कह रहा है कि हर संख्या में 5 is added to each value. हर value में जितनी भी संख्या ही थी, x1, x2, x3, जितनी सब में प जोड़ोगे तो नया मीन होगा तो नया मीन होगा उसमें 5 जुड़ जाएगा मतलब के 10 हो जाएगा तो नया मीन होगा उसमें तो पाथ जुड़ जाएगा, 10 होजएगा, कोई दीकत नहीं है, लेकिन standard deviation पर कोई फरक नहीं पढ़िए, क्योंकि कोई चीज जोड़ी है अपन परसन का राइटन चला जाएगा, option number B, बताओ कोई दीकत इसमें, clear है बात, कोई आपको यहाँ पर ये परसनों के जरी में क्या समझना चाह रहा हूँ, जो change होता है परसनों में, वो किस प्रकार होता है, वो देख लेना, सारे बच्चे, अगला परसन देखो, coefficient of variation of two distributions, arithmetic means are 30 and 25, बताओ, difference of their standard deviation, ये परसन बताओ, पहचांगो इस परसन को, कहां से आया है ये, ये परसन आया, previous year से, अरियाना पुलिस से, पता नहीं, कौन सेबल के exam में था, या सब इंस्ट्रक्टर के exam में था, साइध से सब इंस्ट्रक्टर के exam में था, उस paper में ये परसन था, वहाँ से उठा के लाए है, coefficient of variation of two distribution are 50 and 60, क्याहिक ऑफिशंटो वरिएशन दे रखें, coefficient of variation दे रखें, coefficient of variation दे रखें, coefficient of variation, आपको दो दोji video distribution 3D Instagram Dexy Stream to a 50 and 60 and their arithmetic mean 30 and vital difference of the standard definition. हाँ ठीक है ऐसे होगा ऐसे होगा ऐसे एक हो गतना आपको पचास ओर 60 50 और शाट और आपको देन रिक्ए है उनी उनी डिस्रिप्रेज मेन आर्फमेटिक मेन पूला था है जैक सकते हैं हमेन ऐसे निखते हैं me रह willst डिफ्रेंट ओफ देर स्टेंडर डिविए सनगीएशंगलों ऊप्रेंश हैं दिफ्रेंच ओफ देर स्टेंडर डिविएशन अम को को सुपिशन टो टरह एं एक प्र अंगे सार भी का तो पहले जो पतासे स्कों दिने क्या होगा यह स्टेंडड डिवीशन वन डिवेट वन इन टू में 100 बराबर कितना है 50 के क्योंकि यह क्या अपिशेंट वेरिशन है पहला किया 50 मैं लिख दिया दूसरा क्या है सबस्क्राइब को सबस्क्राइब कर देखो कर देखो तो पन्दा पे तो स्टेंडर डेशन वन कितना है पंदा तूसरा पंदा आया दूसरी के समेंडेंट शेक पर जणा अब आप से क्या बोला इसने कि डिफरेंस ओफ दोलों स्टेंडर डिफरेंस बताओ तो यह भी पंदरा डिफरेंस क्या होगा जी रो पॉप्षिन नमबर बी ऑप्षिन नमबर बी इस एक ठीक है अगला कुछन दा मीन डिवेशन यह तो कर लोगा यह तो कर लोगा बहुत सिं पॉपषें, मीन डिवेशन पुछा है आपसे कैसे करोगे दिखो, दो मेला डिवेशन ओफ द्द डडाटा थीन दस दस चार साथ 15, 10 और पांच लगा लो इनपो, पहले लिगो फीर पांच 3, 4, 5, 3, 4, 5, 5 से साथ और फिर 10 है तिन बर, आपसे पुछा है मीन डिवेशन कि माइनस सिगमा के पर बार डिवाइड भाइए यह था यह था मीन डेविशन तो मेरे को बता हो बहुत इनका तो मत यह होगा इनका मत देखा होगा मीन क्या होगा मीन मीन बताओ पहले इन सब को जोड़ लो तीस तो यह दिखने है हमारे वह आपर तीस इस सअब पर तीन दस बतलब के चालीक होगे ऑल नहीं जाएं गांचे शाथ नहीं एक दो तीन चार पांचे साथ तो जास बटि महाँ साथ यह तो मिन कितना है साथ आया अब इनका अंतर लो एक साई माइनस एक सबार इनका आं तर देख लो और हम और आ सबस्थ आइगा पात कि सबसे डुघ। तीन- तीन-टिन-टीन बताम को जिए सुस्तम है तक्लेद इन कौन popularace इन सब कर सीगमा करो, इन इन को जोड़ दो, देखो, आपका आएगा यह 4, 37, 789, 9,8,8,8, असलंफ देखो, देखो, 78, attractive, 25, 25, दिख कर अब एक उसार manifest, दिख एगा ऐसान सबंगर, प्रसिय चोटो पॉइंट फाइब सेवल ऑप्शन नमबर ए शी पॉप्शन नमबर ए शी ओप्शन नमबर शीज ए परेक्ट दमीन डिवेशन अबाउट दमीन फोल दड़ाटा इसलों मीन डिवेशन निकल लाइए उसी एक्जाम के अर्याना पूलिस अप्र इंस्पेक्टर का कोशन है कर लेना तो मीन डिवेशन हराम से निकालो गया पूशिक अगला परसन देखो यह परसन ए ठीटिकल परसन है पर पता हूँ जो मैंने पुसम्ज़ें सारे पूशे एबी-सी डिए ऑद ऑब्जर्वेशन विद्धा मीन एन करहाए अबी-सीडी यह ओब्जर्वेशन है और उनका मीन है एन और स्टंडर्ड डैवेशन से एंड स्टंडर्ड डैवेशन लिखा इसका मतलब है यह फोट स इसके बाद S है, standard deviation S, कह रहा है mean M है और standard deviation S है, ठीक हो गया, the standard deviation of the observation से, the standard deviation of the observation kx1, kx2, kx3, kx4, kx5, कह रहा है, अगर, देखो, x1, x2, x3, x4, x5, यह तो क्या है, यह तो आपके observation है, जो A, B, C, D, E, ते रखिये हैं, उन्ही का नाम है, x1, x2, x3, लेकिन स्थम्हें क्या कर दिया, इसने K की गुणा कर दी, क्या कर दी, K की गुणा कर दी, तो आपसे पूछ लिया, standard deviation क्या होगा, अगर आप सभी संख्याओ में, सभी observation में, किसी एक टरम की गुणा करते हो, तो standard deviation पर फरक पढ़ता है, कितना फरक पढ़ता है, उस K की दिन्टिविशन होगा वह भी क्या होगा के इंट वह सिन्ट में के को जोड़ते ना अगर जोड़ते तो फिर सली यह पर कोई पर्बाओ नहीं पड़ता तो इस लीणि कहा जाएगा ओप्जिक गॉल चलो जी यह थे अपने आज के कोशन और इस अप्टर में आपको इसे जदा कुछ करने ही जुरूत नहीं है एक दो छोटी मोटी बात नहीं है वह देख लो कोशन सारे मैंने करा दिया आपको जो भी इंपोर्टेंट इमोड़र से एक दो और चोटी मोटी चीज़ है एक होता ह लिए को रिलेशन अगर आपके अग्जाम में आयग तो देख लेना को रिलेशन क्या है और रिलेशन को अग्या ओर आफके पास अ नेकें ख combustion x1 x2 x3 x4 रेको टा Celebration से तो डो आपर उंका कार साथ संत्त वे रहा है यह तो होता है और पोजिटीव कोडिरलेशन एक नेगब और एक होता है अपका क्या 0 Correlation क्या होता है 0 Correlation देखो Positive correlation कैसे समझाए अगर आप ऑलो को गढ़ा रही हो अगर आप को बढ़ने से ओलो भी बढ़ रही है तो वह इस रृटलीलेसों देखो है अगर आप एक ऊथे लू भी घट रही है तो यह पोजिटीव जिससे बाहरी टारफी ठेग्टीव चांव रहे हैं जिपर एकस की वाल्लू तो यह इस only नेगितिव कोर्रेलेशन होता है ठीकव यादर को X की value को बढ़ाने से या घटाने से X की value को बढ़ाने से या घटाने से अगर Y पर कोई परभाव नहीं पढ़ता X की value घटाने से या बढ़ाने से Y पर अगर कोई परभाव नहीं पढ़ता यह कोई परभाव नहीं पढ़ता कोई परभाव नहीं पढ़ता तो यादर रखना को किattiवर भाइक पर रही है या गड़ाने से घट रही है तो पॉजिटीव बढ़ाने से गड़ार हさんत्क रही है रोटा हो रहा है तो नेगतिव और गटाओ या बढ़ाओ कोई सबस्क्रिंटू अ क्या मतलब यहाँ पर भी एक ट्रम ना उकर दो ट्रम होंगी मतलब कि एक ट्रम होंगी सारी एक सर फूर एक से लिख टूर क्या बोलते हैं इसको covariance, covariance, क्या होता है covariance, simple formula होता है covariance का, क्या होगा, देखो variance के इंदर हम सिर्फ x से deal करते थे, एक ट्रम होते हैं, एक अपनी observation होती थी, x तो उसको लगा रहे थे, यहां पर 2 होंगी, co i अगर तो 2 होंगी, x और y दोनों लगा देंगे, तो क्या होगा formulा अपना, देखो सारी पहरीक चे शिग्मा, क्या होता है, बताओ मेर को covariance का फर्मुला क्या होता है, देखो pearस काई sigma x i minus x bar sigma x i minus x bar जांद रह weakly ni कर ना है, तो या बिस एकड़ी спिर कर दो, आपर square नहीं है, आपर स्क्वेर नहीं है और इंटु में yi-y-bar टिक है डिवाइड भाइड में क्या एगा सिग्मा एंद मतलब के नंबर ओफ तुम सिंदे पर निचे क्या देगा नंबर ओफ टम साथ है नंबर ओफ तुम साथ है नंबर ओफ तुम साथ है को वेरियंस और य यह याद अगना ऐसा-ऐसा formula भी आपके सामने दिख सकता है एक दाम के अंदर जिसको बोते हैं covariance का formula यह तक न को वेरियंस में आप यहाँ पर square लगाते हो यह simple तो आप किसम करते हो mean deviation में यहाँ पर square लगाते हो यहाँ पर square इसमें निलगा है को कि हमने यहाँ पर दो अलग लग चीज़ ल जूरते नहीं हैं फिर मिलेंगे अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए धन्यबाद